Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Physics Wallah. तो MPPSC prelims 2024 वापस आ चुका है, वापस आ चुका है, मतलब इसके पहले भी आ रहा था, फिर एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड आपको हो गई, तो अब तो फाइनली ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को आपका एग्ज़ाम आपको होने वाला है और थर्टी एट डेज़ आप लोगों के हाथ में बचे हुए हैं। तो अभी वही बच्चे घबरा रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, क्या करें क्या ना करें, क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, बच्चों की सांसें फूल रही हैं, ये पढ़ लें वो पढ़ लें, फलाना देखते हैं ये देखते हैं, लेक्चर देख लें वो देख लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें अभी चल रही हैं। अच्छा ये सर का लेक्चर देख लिया, अभी इसमें से कुछ छूट ना जाए तो फलाने सर का लेक्चर भी देख लेते हैं, अच्छा फलानी किताब खरीद के पढ़ लेते हैं, उसमें बहुत सारे फैक्ट दिए हैं, अरे एक किताब नहीं आई है उसको खरीद लेते हैं, दो चार फैक्ट तो एक्स्ट्रा आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, सौ रुपये की तो किताब है, खरीद के पढ़ लेते हैं, ये हो जाता है। अरे फलानी पीडीएफ, एक ग्रुप बना हुआ उसमें सौ पीडीएफ रोज आ रही हैं, उन पीडीएफ को देख रहे हैं, उसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट देख रहे हैं, और मतलब बड़े बच्चा जो है वो परेशानी परेशान है। तो बहुत परेशानी का सबब है आज के टाइम पर, और ऑब्वियसली बात होना ही चाहिए। एग्जाम के पहले जो डर है, जो आ, जिसको हम बोलते हैं फियर बोलते हैं, वो फियर तो हर बच्चे के साथ आपको होता ही है, और ये बड़ा कॉमन है। बच्चे बोलते हैं सर डर लग रहा है, अरे लगेगा ना, एग्जाम में तो डर तो लगेगा ही, क्यों नहीं लगेगा? तो डर किसको नहीं लगता, जिसकी तैयारी नहीं है उसको डर नहीं लगता है, लेकिन डर लगना ज़रूरी है, है ना, फियर होना आपको ज़रूरी है। डर लगेगा, रातों की नींदें जो हैं, रातों की नींदें गायब आपको हो जाएगी। अभी तो मतलब आज तो सोलह मई ही हुई है, है ना, सोलह मई को सोलह मई हुआ है, अभी आप रुको पंद्रह बीस दिन, आपको एग्ज़ाम हॉल के सपने आने लग जाएंगे। तुम एग्ज़ाम हॉल में बैठे हुए, हो सकता है कि तुम्हारा पेन ख़राब हो गया, तुम्हारा जो एडमिट कार्ड है वो घर पर रह गया, गाड़ी पंचर हो गई, फलाना हो गया, ऐसे कई सारे सपने एग्ज़ाम में आएंगे। किसी को आएगा पेपर अच्छा गया, किसी को आएगा पेपर बुरा गया, तो ऐसे कई सारे सपनों का जो दौर है वो तो अभी आने वाला है। तो अभी तो जो मेंटल प्रेशर है वो और आप लोगों के ऊपर आपको बढ़ने वाला है। लेकिन बात यह है कि इस मेंटल प्रेशर को कैसे ठीक किया जाए, इसको कैसे कम किया जाए, कैसे इस स्ट्रेस को एक एनर्जी में, एक ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाए, ताकि हम लोग प्रॉपर तरीके से आने वाले समय में MPPSC prelims की जो तैयारी है वो कर सकें। और इस बार जैसे पोस्ट भी कम है, एक सौ सोलह ही पोस्ट आपको है, और इतनी कम पोस्ट होने के बावजूद कैसे हम लोग इसको सक्सीड कर पाएँ, कट ऑफ कितना होगा, क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन वो तो अभी हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे। लेकिन अभी आने वाले जो सैंतीस अड़तीस दिन बचे हुए हैं, आज का अगर दिन मैं हटा दूं तो थर्टी सेवन डेज बचे हुए हैं, सैंतीस दिन बचे हैं, तो सैंतीस दिन की आपकी स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, किसको कितनी बार पढ़ना है, टाइम को कैसे मैनेज किया जाए, एमसीक्यू लगाना नहीं लगाना है, एमसीक्यू लगाने के बाद सर ये होता है कि किसी टेस्ट में नंबर अच्छे आ रहे हैं, किसी में कम आ रहे हैं, तो क्या करें, कभी मोटिवेट हो जाते हैं, कभी लगता है अब अपनी तहसीलदार है, अपनी डीसी है, अगले पर लगता है कि यार पटवारी की एग्जाम अच्छी नहीं गई, पटवारी ही दे देता। तो अलग अलग मिक्स रिएक्शन आपकी रहेगी जब भी आप लोग टेस्ट सीरीज दोगे, एमसीक्यूज वगैरह आपको करोगे, तो हर बार अलग अलग चीज़ें होगी। तो इन तमाम चीज़ों को हम लोग इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या चीज़ें आपको आने वाले समय में करनी है, टाइम मैनेजमेंट क्या रखना है, स्ट्रेटजी अगले टाइम पर अगले आने वाले समय में आपको क्या रखना है। चलिए, तो ये सब चीज़ें हम लोग इस वीडियो के अंदर आपको डिस्कस करने वाले हैं। तो यार सबसे पहले अगर मैं बात बताऊँ ना कि अगर हम लोग टाइम मैनेजमेंट की बात करें, समय प्रबंधन की अगर बात करें, तो समय प्रबंधन या टाइम मैनेजमेंट में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आपको होती है कि आप कितने आवर्स अपनी प्रिपरेशन को आपको दे रहे हो, कितने घंटे प्रिपरेशन को दे रहे हो। अब वैसे तो देखा जाए अभी जो समय आ गया है वहाँ पर अगर आप चौबीस घंटा भी दोगे ना तो चौबीस घंटा भी कम पड़ेगा। जितना पढ़ोगे उतनी बार आपको डाउट होगा कि अरे याद नहीं है, और पढ़ लेता हूँ और पढ़ लेता हूँ, ये भी छूटा है वो भी छूटा है, ऐसे कई सारे इशूज़ जो हैं आपके साथ आपको आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो बात यह कि कितने घंटे पढ़ा जाए, तो इसका एक सिंपल सा आंसर है, जितने घंटे तुम पढ़ सकते हो, जितने घंटे तुम पढ़ सकते हो उतने घंटे पढ़ो। कितना फिर भी कुछ होगा सर, तो देखो जब तक तुम्हारा दिमाग में जा रहा है, जब तक पढ़ रहे हो, जब तक तुम्हारे दिमाग में जा रहा है तब तक आपको पढ़ना है। यूजुअली क्या होता है कि जब हम लोग पढ़ते हैं तो आपको बोलते हैं ना आंसर राइटिंग करो, आंसर राइटिंग करो, तीन तीन घंटे आंसर राइटिंग करो। कुछ बच्चे करते हैं, जो बच्चा तीन घंटे आंसर राइटिंग कर रहा है, जो मेंस दे चुका है, जो मेंस दे रहा है या जो मेंस की प्रिपरेशन आपको कर रहा है, तो दो ढाई तीन घंटे आंसर राइटिंग करता है। तो आंसर राइटिंग में उसकी जो सिटिंग है, सेकंड हैबिट, सिटिंग हैबिट आपको बन जाती है। लेकिन जो नए बच्चे हैं जो आंसर राइटिंग नहीं कर रहे या जो पहली बार ही एग्जाम आपको दे रहे हैं, तो उनका इतना सिटिंग हैबिट आपको होता नहीं है। वैसे नॉर्मली देखा जाए तो कई सारे जो साइकोलॉजिस्ट वगैरह हैं वो लोग आपको बोलते हैं कि यार कोई भी चीज़ अगर हम लोग करते हैं तो वैसे तो एक 45 मिनट का रूल है, 45 मिनट का एक नियम आपको होता है कि 45 मिनट जो है उसके बाद आपको आपका कंसंट्रेशन भंग होने लग जाता है। एक 90 मिनट का रूल है, 90 मिनट का रूल है कि 90 मिनट के बाद आपका कंसंट्रेशन भंग होने लग जाता है। ये आपको तय करना है कि आपका कंसंट्रेशन कितने समय के बाद भंग हो रहा है। कोई बोलेगा सर मेरा तो दो मिनट में भंग हो जाता है, दो मिनट लगते हैं सर, मैं कुछ और सोचने लग जाता हूँ, कुछ और चला जाता हूँ, दस काम याद आ जाते हैं कि अरे फलाना करना है, ढिमका करना है। तो जब भी आपको लगे आप थोड़ा सा, क्योंकि आने वाले टाइम पर आपको लंबी सिटिंग करना पड़ेगी, देर देर तक बैठना पड़ेगा, देर तक पढ़ना पड़ेगा, तो इसके लिए आपको आप फोर्टी मिनट का शेड्यूल बनाओ, है ना, फोर्टी मिनट को नब्बे मिनट तक एक्सटेंड करो कि एक सिटिंग में मैं उठूंगा नहीं, है ना, 45 मिनट मतलब 45 मिनट, और 45 मिनट में को डट के तैयारी आपको करना है। और यहाँ पर आप क्या करो कि बहुत सारी चीज़ें होंगी, है ना, आपका मोबाइल बज रहा है, फलानी की रील आ गई, फलाने का ये आ गया, फलाने का मैसेज आ गया, है ना, मैसेज आ गया मिस you, तुम बोलो मिस you, चलो ठीक है बात कर लेते हैं। नहीं भाई, एकदम स्ट्रिक्टली पाँच पैंतालीस मिनट या एक घंटा जितना भी आप पढ़ रहे हो, पढ़ना मतलब पढ़ना, भले छः घंटे पढ़ो लेकिन छः घंटे ऐसा पढ़ो कि वो दस घंटे के बराबर हो। कुछ बच्चे होते हैं बोले हम सर अठारह घंटे पढ़ते हैं, हम सोलह घंटे आ रहे हैं, सोलह घंटे कौन पढ़ सकता भाई, कहाँ से आए हो तुम, किसी एलियन वेलियन होगा? तो सोलह घंटा पढ़ना किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि उतने घंटे बैठा है वो, पढ़ा नहीं है। तो टेबल चेयर पे बैठना और पढ़ना ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं, और उतने समय तक पढ़ना जहां पर आपको सब कुछ चीज़ें समझ में आ रही है, सबसे अंडरस्टैंड कर पा रहे हो, ये एक अलग चीज़ आपको है। तो उसमें आप देखा जाए तो आने वाले समय में कोशिश करो कि 45 मिनट बैठने की कोशिश करो, 45 मिनट के बाद आपको लगे कि हाँ चलो 45 मिनट सिटिंग आपको हो पा रही है, then extend this to the 90 minute, 90 minute तक एक्सटेंड कर दो कि ठीक है 90 मिनट जो है 90 मिनट तक हम लोग आपको बैठ सकते हैं। 90 मिनट से ज़्यादा अगर आप करोगे तो थोड़ा सा आपके ऊपर स्ट्रेस आपको होगा। तो कोशिश करें कि नब्बे नब्बे मिनट की सिटिंग आपको लें, और ऐसे कम से कम आपको नब्बे नब्बे मिनट की दस सिटिंग लेना पड़ेगी। मतलब कितना हो गया भाई साहब, देख लो, ज़्यादा हो गया ये, ज़्यादा दस ज़्यादा हो गया, चलो ठीक है। तो ऐसे कम से कम अगर आप पाँच सेटिंग भी अगर आपको लेते हैं तो तकरीबन कितना हो गया, साढ़े चार सौ घंटा, साढ़े चार सौ मिनट यहाँ पर आपको हो गया, या आ, आपका तकरीबन सिक्स सेवन आवर से ऊपर यहाँ पर आपको हो गया। तो ठीक है, इतनी चीज़ें, इतना टाइम आपको दे सकते हैं। इस टाइम को थोड़ा सा आपको बढ़ाना पड़ेगा। ये तो टाइम की बात हो गई यार कि टाइम को कैसे हम लोग कितना टाइम पढ़ सकते हैं। तो एट टू टेन आवर है ना, मैं बोल रहा कि जितना पढ़ो उतना, बट ठीक है, फिर भी आठ से दस घंटे आपको पढ़ना ही पड़ेगा। आठ से दस घंटे पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि आठ से दस घंटे अगर नहीं पढ़ोगे तो सिलेबस और रिवीजन आपको नहीं हो पाएगा। अब देखो आखिरी के जो अड़तीस दिन बचे हैं ना, ये अड़तीस दिन एक्चुअली रिवीजन का टाइम है। अरे जो टॉपिक आपने पढ़ लिया, पहले प्री आगे बढ़ गई, तुम लोग मौज मस्ती में निकल गए कि अरे प्री आगे बढ़ गई, आराम से पढ़ते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन क्या हुआ, फिर से वही आ गया जो आज से डेढ़ महीने पहले आपकी हालत थी, वो हालत आज के टाइम पर भी आपको है। आप आज भी उसी स्ट्रेस में हो जिस स्ट्रेस में उस समय हुआ करते थे। सोचा यार उस समय एग्जाम हो जाती तो ज़्यादा अच्छा होता, अभी पच्चीस की तैयारी कर रहे होते या चौबीस की मेंस की तैयारी कर रहे होते, तो वो चीज़ तो आपको है। लेकिन वो सिचुएशन में जब भी एग्जाम आगे बढ़ती, बच्चा इसी सिचुएशन में हमेशा आपको पहुँच जाता है। तो कम से कम आपको सिक्स टू एट आवर इतना प्रिपरेशन आपको करना ही पड़ेगा। और यकीन मानो इससे ज़्यादा तुम पढ़ भी नहीं पाओगे, है ना। इससे ज़्यादा अगर कोशिश करोगे तो तुम्हारे दिमाग में नहीं जाएगा, है ना। अब क्या पढ़ें, कितना पढ़ें, कब पढ़ें, बहुत सारी चीज़ें, सबका अपना अपना होता है। कुछ लोग देर रात तक, जैसे मैं देर रात तक पढ़ने वाला व्यक्ति हूँ, मैं चार चार बजे पाँच पाँच बजे तक पढ़ता था। अभी मैं बड़ा दो तीन बजे लेट रात को सोता हूँ कई बार। तो कुछ लोग होते हैं जो देर रात तक पढ़ते हैं, उनको रात में एकदम खामोशी हो जाती है, सन्नाटा हो जाता है, घर वाले दस ग्यारह बजे सो जाते हैं, उसके बाद फिर उनके पढ़ाई का दौर शुरू होता है और उस समय सबसे अच्छी पढ़ाई होती है क्योंकि शांति रहती है, पीस रहता है। दूसरा टाइम है early in the morning. Early मतलब फोर ए एम, चार बजे, सुबह चार बजे, सुबह तीन बजे उठो, चार बजे उठो। स्कूल में मम्मी उठा देती थी सबको, उठो एग्जाम है, पढ़ना है, रिवीजन करना, सुबह का टाइम सबसे अच्छा होता है। तो ऊँगते ऊँगते उठते थे और पढ़ने बैठते, तो सच में उस टाइम पे पढ़ाई बड़ी अच्छी होती थी, ठीक है। लेकिन आजकल मोबाइल वोबाइल आ गया तो सुबह सुबह मैसेज देख रहे हैं किसका मैसेज आ गया, क्या हो गया, कहीं ट्विटर खोल लिया, कहीं फेसबुक खोल लिया, कहीं इंस्टाग्राम खोल लिया, चुनाव का माहौल है भाई साहब, तो किसी ने कुछ बोल दिया, किसी ने कुछ बोल दिया, बहुत सारी चीज़ें चलती रहती है। थोड़ा सा मोबाइल का उपयोग आपको दूर करो। दो तीन चीज़ें आपको नहीं करनी है, डोंट की अगर मैं बताऊँ कि आपको क्या नहीं करना है, डू एंड डोंट्स दो चीज़ें होती है। First we will discuss the don't. Don't में क्या करना है, किसी की भी सरकार बने तुमको तो नौकरी करना है, तुमको तो सर नौकरी करना है। मध्य प्रदेश में तो सरकार है, ये तो रहेगी दो हज़ार अट्ठाईस तक, है ना। लेकिन केंद्र में किसी की भी बने तुमको तो नौकरी करना है ना। तुमको केंद्र हो, राज्य हो, कोई भी हो, तुमको अपना काम करना है। कांग्रेस आए, बीजेपी आए, आप आए, खाप आए, कोई भी आपको आए, आपको नौकरी करना है। आपको किसी सबसे एक तरीके से अन्यूट्रल एक तरह से रहना है। तो पहली बात तो जो फालतू जो पॉलिटिक्स वाली चीज़ें चल रही हैं कि केजरीवाल ने ये बोल दिया, मोदी ने ये बोल दिया, राहुल गांधी ने ये बोल दिया, तो उस प्रकार की पॉलिटिक्स से आपको दूर होना। खैर ये पॉलिटिक्स कुछ दिन की है। आज आ, जो है आज सोलह तारीख हो चुकी है, पंद्रह दिन की और है, फिर इलेक्शन के रिजल्ट आपको आ जाएंगे, तो फिर सब मामला ठंडा आपको हो जाएगा। खैर जो भी है, थोड़ा सा पॉलिटिक्स से भी दूर रहे, आप उसमें इंटरेस्टेड न रहे, है ना, तो उससे आपका डिस्ट्रैक्शन होगा। दूसरा सबसे बड़ा जो डिस्ट्रैक्टिंग फैक्टर आज के टाइम पर है वो है शॉर्ट और रील, है ना। ये दो चीज़ें हैं। हर व्यक्ति इन शॉर्ट और रील का दीवाना है। मैं भी कई बार देखने लगता हूँ तो आधा पौन घंटा एक घंटा कब निकल जाता पता ही नहीं चलता। तो इसमें बेसिकली क्या होता है कि स्टूडेंट का टाइम बड़ा वेस्ट होता है and you are getting unconscious. हर तीस सेकंड में नई चीज़ आ रही है, हर तीस सेकंड में नई चीज़ आ रही है, नई नया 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 आता जा रहा है और तुम्हारा कंसंट्रेशन भंग होगा। हमेशा बच्चों को बोलता हूँ शॉर्ट रील वगैरह नहीं देखना चाहिए, स्पेशली स्टूडेंट को। क्यों? क्योंकि आपको हर तीस सेकंड में कुछ नया चाहिए, है ना। जैसे अब तुम इस लेक्चर को देख रहे हो तो पंद्रह मिनट बीस मिनट आधे घंटे का यहाँ पर आपको लेक्चर आपको होगा और आधे घंटे में तुम दस बार उठ जाओगे। या बहुत सारे बच्चे जब हम लोग स्टैट्स चेक करते हैं ना, यूट्यूब का स्टैट चेक करते हैं, तो वो स्टैट बताता है कि शुरू के थर्टी सेकंड में, शुरू मतलब ये समझो कि सेवेंटी परसेंट जो लोग हैं वो शुरू के थर्टी सेकंड तक आपको आते हैं, थर्टी सेकंड के बाद आपको चले जाते हैं। बाकी बचे हुए जो तीस परसेंट है वो पूरे वीडियो तक या हाफ वीडियो तक या मिड हाफ तक यहाँ पर वहाँ तक आपको पहुँच पाते हैं। तो सेवेंटी परसेंट लोग जो है शुरू के तीस से चालीस सेकंड में छोड़ देते हैं। और ये एक पर्टिकुलर चैनल का नहीं, मैं सभी चैनल्स का बता रहा हूँ, हर जगह का बता रहा हूँ। क्यों? क्योंकि लोगों को शॉर्ट कंटेंट की आदत हो गई है, छोटे कंटेंट की आदत हो गई है, छोटे छोटे कंटेंट्स हैं, आप चीज़ों को पढ़ने की समझने की कोशिश करते हैं, किताबें पढ़ने की कोशिश नहीं करते। तो शॉर्ट कंटेंट और रील्स की आदत छोड़ दो, ये आपके कंसंट्रेशन को ख़राब करता है। जब सिलेक्शन हो जाए आराम से बैठ के ऑफिस में रील देखते रहना, कोई नहीं रोकेगा, है ना। खैर जब तो टाइम भी नहीं मिलेगा, कोई नहीं रोकेगा तुमको। लेकिन अभी थोड़ा सा शॉर्ट और रील जो है उसको पूरी तरीके से इग्नोर कर दो, ये चीज़ें आपको ना करो। फिर क्या करना है, तीसरा चीज़ आपको करना है कि यार कोई नया सब्जेक्ट पढ़ने की कोशिश अब मत करो, या पढ़ना भी है तो अगले एट डेज में, आठ दिन में, दस दिन में नए टॉपिक को खत्म करना हो तो कर लो, है ना। तो नया टॉपिक पढ़ने की कोशिश मत करना। क्यों? क्योंकि उसको पढ़ोगे, रिविजन करोगे, पढ़ने में सात आठ दिन लग जाएंगे, तो आपका बड़ा टाइम वेस्ट हो जाएगा। अभी टाइम है रिविजन का, कोई टॉपिक छूट गया है कोई बात नहीं, उसके, आ, उसकी समरी पढ़ लो, उसके पीवाईक्यूज कर लो, उसके एमसीक्यू कर लो, वो चीज़ें आपको कर लो। तो जो छूट गया है उसके एमसीक्यू कर लो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर लो, या उसकी समरी आपको पढ़ लो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा एज कंपेयर आप पूरा टॉपिक फिर से पढ़ने बैठे हैं। और स्पेशली ज्योग्राफी, हिस्ट्री जैसे जो बड़े टॉपिक्स हैं, साइंस वगैरह, तो इन टॉपिक्स को तो स्टार्ट करने का अब सोचना भी मत, क्योंकि उससे काफ़ी ज़्यादा टाइम आपका चला जाएगा। जो छूट गया सो छूट गया, है ना, उसका पीवाईक्यू, उसके एमसीक्यू कर लो, उससे कवर करने की कोशिश कर लो। अभी टाइम लगाओगे तो आपका बहुत सारा जो समय है वो उसमें वेस्ट हो जाएगा और फिर ना यहाँ के रहोगे ना वहाँ के रहोगे। और एक चीज़ याद रखना, अभी एग्जाम है, इसके बाद एग्जाम कब होगी? अप्रैल मई 2025 में। अभी तो एक साल में तुम तीन प्री दे चुके हो, है ना। अभी जैसे अभी जून दिसंबर में हुआ था, उसके पहले जून में हुआ था, फिर अभी जून में है, तो एक साल में तो तीन तीन प्री हो गई। तो तुमको लग रहा है अरे प्री तो बढ़िया तीन तीन तीसरा प्री दे रहे हैं एक साल में, नहीं भाई अगली प्री अगले साल होगी, अगले जून में हो, अगले मार्च अप्रैल जब भी होगा तब यहाँ पर आपको होगी। तो you have one year remain कि अब आप नहीं निकाल पाए तो एक साल आपको बैठना पड़ेगा, एक साल आपको तैयारी करना पड़ेगा, है ना। तो वो बड़ा डिफिकल्ट आपको होता है, तो इसलिए थोड़ा सा दम जो है वो दम यहाँ पर आपको लगा लो यहाँ पर। तो नया टॉपिक पढ़ने की कोशिश मत करना, पढ़ो तो कम से कम उसको जल्दी खत्म कर लो, है ना, जल्दी एंड कर लो। अब क्या करना है, what to do, do में अगर मैं बताऊँ सबसे इंपॉर्टेंट आपको revision. Revision, what is the key of selection? Key of selection is revision, only revision. कितना रिवीजन? जितनी बार तुम कर सको, मल्टीपल टाइम रिवीजन, है ना। अब सर कुछ होगा ना कि एक बार, दो बार, तीन बार, तीन बार, अगर आप किसी भी चीज़ को तीन बार रिवाइज कर लेते हैं, तीन बार पढ़ लेते हैं, तो वो चीज़ों के याद रखने की 90% प्रोबेबिलिटी आपको होती है कि वो चीज़ आपको याद रह जाएगी, या आपके पास जब ऑप्शन आएगा तो आपको रिकॉल हो जाएगा। तो रिकॉलिंग बहुत इजी हो जाती है। दो से तीन बार आप रिवीजन कर लेते हैं, एक बार में तो एक आप ओवरव्यू लेके जाते हैं, लेकिन सेकंड टाइम और थर्ड टाइम में आप प्रॉपर तरीके से उसको जब तीन बार पढ़ लेते हो तो मैक्सिमम चीज़ें उनमें से आपको याद रह जाती है। तो इसलिए किसी भी टॉपिक को हमको कम से कम तीन बार उसका जो रिविजन है, तीन बार रिविजन आपको करना चाहिए। कोशिश करें कि रोज रिविजन आपको करें, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा पीवाईक्यू लगाओ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको लगाओ। किसके लगाएं सर? लगाओ mppsc के लगाओ, mppsc के पिछले 10 साल के पेपर हैं उनको सॉल्व करवा लो। फिर दूसरी जो एग्जाम्स होती है एमपी के सेट और टैक्स असिस्टेंट वगैरह वगैरह करके, तो कई एग्जाम्स mppsc आपको लेता है। उन mppsc की जो अलग अलग एग्जाम्स हैं उनके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको लगाओ। कई सारी बुक मार्केट में अवेलेबल हैं, वो वहाँ से पीवाईक्यू। उसके अलावा पीडब्ल्यू के टेस्ट भी अवेलेबल हैं, उन टेस्ट को भी आप लगा सकते हो, तो वहाँ पर भी पीवाईक्यूज और बाकी क्वेश्चन आपको अवेलेबल है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना जरूरी। क्यों क्यों सर, क्या क्वेश्चन रिपीट होते हैं? हाँ भाई होते हैं, बिल्कुल होते हैं, बिल्कुल होते हैं। कहाँ से होते हैं सर? अलग अलग एग्जाम से उठा के लाते हैं। जैसे अभी मैं कई सारे पीवाईक्यूज पे जब काम कर रहा था तो मैंने एक चीज़ देखी कि एक पेपर था सेट का, है ना, सेट का एग्जाम होता है एमपी का, सेट की एग्जाम से चार क्वेश्चन डायरेक्टली 2023 प्री में उसने पूछ लिए। फिर एक कोई डेंटल सर्जन का कोई पता नहीं ऐसा कुछ करके कोई पेपर था, वहां से उठा के दो क्वेश्चन ज्योग्राफी के पूछ लिए, एमपी ज्योग्राफी के। फिर हिस्ट्री का था तो फलाने पेपर से उठा के दो क्वेश्चन आपको पूछ लिए। तो ये क्वेश्चन कई बार रिपीट होते रहते हैं। रिपीट नहीं भी हो तो आपको पैटर्न ऑफ क्वेश्चन समझ में आता है कि अच्छा ये टॉपिक ये टॉपिक ऐसे ऐसे करके क्वेश्चन आपको पूछता है, नए फैक्ट्स नई चीज़ें आपको पता चलती है। तो इसके लिए पीवाईक्यू जो है उन पीवाईक्यूज को सॉल्व करना आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। बच्चा सब कर लेता है लेकिन पीवाईक्यू सॉल्व नहीं करता, तो पीवाईक्यू सॉल्व करना, और ऐसा भी नहीं कि सॉल्व करके उसके प्रॉपर एक्सप्लेनेशन तैयार करना है, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देखना है कि अच्छा ये क्वेश्चन आया इसका एक्सप्लेनेशन क्या था। ऐसी कोई और चीज़ भी आ जाती है, जैसे एग्जाम्पल के लिए आपको आ गया कि what is the isohaline.
एक एक बार पूछ लिया पीएससी ने कि आइसोहेलाइन क्या है, तो आइसोहेलाइन के साथ में आप आइसो हाइट, आइसो बार, ऐसे तमाम अलग अलग लाइंस हैं, उनको यहाँ पर आपको याद कर लें, उनको रिमेंबर कर लें, ठीक है। उसके ऊपर भी मैं कुछ वीडियोस आने वाले टाइम पर आपको बनाने वाला हूँ कि शॉर्ट रिवीजन जो है वो शॉर्ट रिवीजन कैसे किया जाए। तो कई सारे शॉर्ट रिवीजन के जो वीडियोज़ है वो भी आने वाले समय में आप लोगों के लिए लेके आने वाला। तो पीवाईक्यू सॉल्व करना जो है आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट आपको है। उसके बाद कितने सब्जेक्ट एक साथ में पढ़ें, है ना। तो देखो एक साथ अगर देखा जाए तो अब तो समय कम बचा है, लेकिन आप कोशिश करें कि कम से कम दो या तीन सब्जेक्ट जो हैं, दो या मैक्सिमम तीन, उससे ज़्यादा नहीं, तो दो या तीन सब्जेक्ट जो है आप साथ में लेके चले, है ना। अब उनका टाइम डिवाइड कर लो, सुबह दोपहर शाम ऐसा करके, है ना, और उनका टाइम डिवाइड करके थोड़ा सा आप ये देख लो कि अच्छा दो घंटे ये पढ़ना है, दो घंटे ये पढ़ना है, तीन घंटे ये पढ़ना है। तो जो सब्जेक्ट आपका कमज़ोर है तो उसको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम आपने पढ़ा है लेकिन फिर भी रिवाइज करना है, तो थोड़ा रिविजन पे फोकस करो कि ठीक है इसको रिवाइज करना है तो तीन घंटे बैठ के मैं इसको रिवाइज कर लेता हूँ, या दो घंटे इसको बैठ के रिवाइज कर लेता हूँ। तो वो रिविजन जो है वो आपको सात से आठ घंटे रिविजन ही करना पड़ेगा, नया पढ़ने का टाइम शायद आपके पास नहीं है। और जो टॉपिक पढ़ो उस टॉपिक के पीवाईक्यूज, उसको टॉपिक के जो एमसीक्यूज है, एमसीक्यू भी आपको सॉल्व कर लो, ठीक है, ओके। तो ये चीज़ है। अच्छा, उसके बाद आप बोलोगे सर ठीक है हम कर लेंगे, लेकिन एक प्रॉब्लम ये आता है कि जब हम लोग टेस्ट सीरीज लगाते हैं तो टेस्ट सीरीज लगाने के बाद हमारे नंबर कभी 200 में से 180 आ जाते हैं, कभी 70 आते हैं, कभी 60 आ जाते हैं, कभी 150 आ जाते हैं, कभी 100 आ जाते हैं, तो बड़ा वेरी करता है। तो क्या मतलब क्या है सर ये इतना वेरी क्यों कर रहा है? अब देखो उसका बड़ा इंपॉर्टेंट रीज़न आपको है कि जब जब भी टेस्ट बनाया जाता, हम लोग प्रिपेयर करते हैं टेस्ट, जो भी टेस्ट प्रिपेयर करने वाला पर्सन आपको होगा वो कोशिश करता है कि सौ के सौ क्वेश्चन जो है वो थोड़ा टफ डाले, या सौ के सौ क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा टिपिकल डाले, ताकि पूरा जो टेस्ट है वो थोड़ा सा स्ट्रेच रहे, थोड़ा सा आ, आ, बोल सकते हैं कि थोड़ा सा वो मॉडरेट या डिफिकल्ट यहाँ पर आपको लगे। तो we will try कि हंड्रेड क्वेश्चन आपको ऐसे टफ डालना। मैं भी जब बनाता हूँ तो हंड्रेड क्वेश्चन टफ आपको पूरे के पूरे क्वेश्चन टफ बनाने की कोशिश आपको करता हूँ, या कम से कम तीस क्वेश्चन तो मैं इतने टफ डालूंगा कि वो तुमसे बनेंगे ही नहीं, है ना। वो एक आदत होती है, एक ईगो होता है कि अच्छा हम टेस्ट बना रहे हैं, हम तो तीस क्वेश्चन ऐसे डालेंगे कि तुमको नानी याद आ जाएगी। तो एग्जामिनर भी ऐसा करता है कि पाँच सात क्वेश्चन ऐसे डालता ही डालता है, लेकिन एग्जाम में और यहाँ पर एक बेसिक अंतर है टेस्ट सीरीज में। अंतर क्या है कि एग्जाम में आपको तीस से चालीस क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो बहुत सिंपल होंगे, या आजकल सिंपल तो नहीं आते लेकिन ईजी टू मॉडरेट होंगे। तो thirty to forty question easy to moderate आपको होंगे या मॉडरेट लेवल के होंगे, जिनको सॉल्व करना आप लोगों के थोड़ा सा आपको आसान आपको हो जाए, जिसके आंसर लोगों को पता है। आजकल वैसे क्वेश्चन नहीं आते कि भाई गंगा नदी जो है वो कहाँ से निकलती है, या शिप्रा जो है वो कुंभ का मेला जो है वो किस नदी के किनारे यहाँ पर आपको लगता है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो ऐसे क्वेश्चन आज के टाइम पर आपको नहीं आते। आजकल थोड़ा सा लेवल जो है वो लेवल इंक्रीज अब हो चुका है, इस प्रकार के बेसिक क्वेश्चन आज के टाइम पर आपको नहीं आते हैं। तो इसके लिए लेवल तो बढ़ चुका है, इसके लिए आप जितना पीवाईक्यू या बाकी एमसीक्यूज प्रैक्टिस करोगे उतना आप लोगों के लिए बेटर होगा, है ना। लेकिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आप जो भी टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं, एफएलटी लगा रहे हैं, उनको लगाने के बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी, क्या वो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि उसको आपको एनालाइज जरूर करना है। बच्चा क्या करता, टेस्ट लगा लिया, अरे डेढ़ सौ नंबर आ गए, मैं तो बन गया, है ना, मेरा तो सिलेक्शन आपको हो गया, अब मुझे उसको एनालाइज करने की जरूरत आपको नहीं है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि उसको आपको जो एनालाइज है वो एनालाइज करना पड़ेगा। अच्छा, स्पेलिंग गलत हो गई ना मुझसे। उसको आपको जो एनालाइज है उसको एनालाइज करना पड़ेगा, उसका विश्लेषण करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? विश्लेषण। कि आपने पढ़ लिया, पढ़ने के बाद आप एनालाइज कर रहे हो कि सौ क्वेश्चन है तो सौ में से सत्तर क्वेश्चन आपसे बन गए, तीस क्वेश्चन नहीं बने। तो बच्चा क्या करेगा, तीस क्वेश्चन पढ़ लेगा कि अच्छा तीस क्वेश्चन है, इनको मैं देख लेता हूँ, देख ले। नहीं, जो सत्तर क्वेश्चन आपसे बने हैं उनको भी देखो, उन सत्तर में से कम से कम तुमने दस से पंद्रह तुक्के लगाए होंगे। अब एग्जाम में तो तुक्का लग जाता है, लेकिन अभी एग्जाम नहीं है, अभी तो प्रैक्टिस है। अभी जब आप पढ़ रहे हो it's a practice, it's not a exam, don't take it as a exam, है ना। अब देखो दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि जो नीट वीट की तैयारी करते हैं, जो एसएससी की तैयारी करते हैं, जो बैंक की तैयारी करते हैं, तो उनके लिए वो टाइम मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट होता है। इसके लिए कि भाई दो घंटे में पेपर खत्म करना मतलब करना है। लेकिन आपके पास ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके पास बहुत टाइम होता है। वो जो पेपर होता है मैक्सिमम बच्चे चालीस मिनट पचास मिनट में पेपर खत्म कर लेते हैं, फिर बैठे रहते हैं आधा घंटा एक घंटा, है ना। तो ये ये चीज़ आपको होती है। दैट्स वाई मैं आपको बोल रहा हूँ कि समय बहुत होता है आपके पास, तो टाइम मैनेजमेंट वाला प्रॉब्लम आपके पास पीएससी जैसी एग्जाम में नहीं आता, है ना। वो उधर एसएससी बैंकिंग वगैरह उधर आता है। तो हम लोग क्या करते हैं, एसएससी बैंक वाला कॉपी करते हैं दो घंटे, अरे दो घंटे में आराम से सोल्व होगा भाई, मेंस नहीं है ये, मेंस में तीन घंटे में लिखना पड़ेगा। तो थोड़ा सा पढ़ने के बाद उसको एनालाइज करो, एनालाइज करने में देखो कौन सा क्वेश्चन सही था, कौन सा गलत था, है ना, या सही हुआ तो क्यों हुआ, गलत हुआ तो क्यों हुआ, इस प्रकार का प्रश्न पूछा तो मुझे आता था क्या, नहीं आता, मैंने तुक्का लगाया, जो तुक्का लगाया उसको अच्छे से पढ़ लो कि भाई ये टॉपिक मेरे वीक है, इनको और ज़्यादा रिविजन करने की ज़रूरत है। तो उसका प्रॉपर एनालिसिस करना जरूरी है ना, उसका विश्लेषण करना जरूरी है। बिना विश्लेषण के टेस्ट लगाने से कोई मतलब नहीं है, कोई सेंस नहीं है। आपने बस वो एक डेढ़ घंटा टेस्ट लगाने का बर्बाद ही किया है, वेस्ट ही किया है, और कोई सेंस नहीं है। तो टेस्ट जब भी दो उसका एनालिसिस जरूर करो, क्योंकि ये प्रैक्टिस है, एग्जाम नहीं है। ये बात आप क्लियरली यहाँ पर आपको याद यहाँ पर आपको रखिएगा, ठीक है। उसके बाद सब्जेक्ट्स में कौन कौन से सब्जेक्ट को मल्टीपल टाइम पढ़ना, थोड़ा ये बता दूं सर। तो देखो, एक तो आपका जो एमपीजीके है, one of the most important, forty plus question आपके हर बार यहाँ से आते हैं। इस बार तो मुझे लगता है कि वो 45 या 50 तक भी एमपी शायद टच कर जाएगा। तो 40 45 प्लस क्वेश्चन जो है वो हमेशा एमपी के आपको आते हैं। तो एमपी जीके मतलब unit number two, unit number five, unit number six, unit number ten, है ना, यूनिट नंबर फोर फाइव सिक्स, है ना, यूनिट नंबर दो, यूनिट नंबर चार में है ना, हाँ चार पाँच छः दस, पाँच का और छः का कुछ कुछ पार्ट, पूरा पार्ट नहीं। फाइव और सिक्स इंडियन इकोनॉमी और इंडियन एमपी और इंडियन इकोनॉमी और एमपी और इंडियन पॉलिटी है, तो उसके कुछ पार्ट। दो और चार और दस ये तो पूरी तरीके से एमपी की है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट नंबर जो टेन है इसको काफ़ी अच्छे से पढ़ना है, इसके पीवाईक्यूज एमसीक्यूज भी लगाना है क्योंकि नए टॉपिक है। फिर यूनिट है ना, तो ये एमपी वाला हो गया। तो एमपी की जो चीज़ें हैं ये तो आपको कम से कम तीन बार, कम से कम तीन बार जो है वो आपको कंप्लीट, मिनिमम तीन बार कंप्लीट, मैं बोलता हूँ तीन भी मिनिमम है, है ना। आप ये करो कि भाई साहब एक तो हमको एमपी रेगुलर रिवाइज करना है, बाकी सब्जेक्ट साथ में चल रहे हैं, तो एमपी तो आपको लगातार रिवाइज करना है शुरू से लेके आखिरी तक, मतलब 22 जून तक भी आपको एमपी रिवाइज करना है। तो एमपी तो आप परमानेंट रख लो कि यार एमपी तो मुझे रोज ही रिवाइज करना है, आता है मुझे फिर भी रिवाइज करूंगा। ये यहाँ लिखा हुआ है कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, हाँ मैं पढ़ लूंगा, दो बार पढ़ लूंगा, क्योंकि बच्चे गलती कर देते हैं, है ना। एक बार क्वेश्चन आया था कि भाई मध्य प्रदेश में विधानसभा की सीटें कितनी है, यकीन नहीं मानोगे, सबको पता है कितनी है, 230 है, लेकिन फिर भी कई सारे समझदार बच्चे 231 लगा के आए, क्योंकि वहां पे कंफ्यूज हो गए। क्यों सर हम तो कंफ्यूज हो गए थे, हमने गवर्नर वाली सीट भी, वो नॉमिनेशन वाली सीट भी गिन ली, ये 2018-19 के अंदर क्वेश्चन आया था, तो वो भी हमने गिन ली। अरे भाई मत करे यार, है ना। तो ये प्रॉब्लम बच्चों के साथ होती है कि ज़्यादा ओवर स्मार्ट या ज़्यादा समझदार बन जाते हैं, उसके कारण आता हुआ क्वेश्चन भी वो लोग गलत कर जाते हैं। मेरा एक ही उद्देश्य है, एक ही मैं बोलता हूँ हमेशा, एक ही बात बोलता हूँ और उस बात को गांठ मान लो, क्या कि आता हुआ क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। नहीं आता हुआ गलत हो गया चल जाएगा, नहीं आता हुआ सही हो जाएगा चल जाए, नहीं आता हुआ सही भी हो जाएगा तो भी चल जाएगा। आता हुआ क्वेश्चन जो पढ़ा है टॉपिक वो गलत नहीं होना चाहिए। वही तो आपकी स्ट्रेंथ है, वही तो आपकी स्ट्रेंथ है कि आपने वो दस यूनिट पढ़ी है या छह यूनिट पढ़ी है, वो आपकी स्ट्रॉन्ग है। जो स्ट्रॉन्ग यूनिट है वहां से क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। बाकी तुक्का लगा रहे हो सही हो जाए वो तो बोनस पॉइंट है। तो आता हुआ क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, गांठ बांध लो, क्या आता हुआ क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। कमेंट सेक्शन में लिखो क्या आता हुआ क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। बच्चा यही गलती करता है, आपके सौ क्वेश्चन होते हैं, सौ क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो बच्चा आ, देखो सौ क्वेश्चन में चार पांच क्वेश्चन तो वो खुद ही गलत कर देते हैं, बच्चा वहीं ढेर हो जाता है। चार पांच क्वेश्चन उनके टफ होते हैं, बचे कितने नाइन्टी क्वेश्चन है ना, इनमें से नंबर मिलते हैं, बट चार पांच वो गलत कर देते हैं, चार पांच बहुत टफ होते हैं, तो ये तो छोड़ ही दो। नब्बे क्वेश्चन यहाँ पर आपको बचे, है ना। इन नब्बे क्वेश्चन में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या होता है, आप गलती, छोटी छोटी गलती करते हैं, एक एक क्वेश्चन भी अगर गलत करते गए तो ये नंबर धीरे धीरे सत्तर पर आ जाता है, और मैक्सिमम बच्चों के नंबर सत्तर पचहत्तर सत्तर बहत्तर पचहत्तर इसी के आसपास आते हैं। तो छोटी छोटी जो गलतियां हैं वो छोटी छोटी गलतियां आपको नब्बे से सत्तर पे ले आती। छोटी छोटी गलतियां नहीं करोगे, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ोगे, क्वेश्चन के स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ोगे, वहाँ पे नॉट, डज नॉट या गिव फिल या फॉल्स, ट्रू, ऐसे जो चीज़ें हैं उन पे थोड़ा सा आपको ध्यान रखोगे तो आपके चार से पाँच क्वेश्चन आपको सही हो जाएंगे। तो false, true, not, does not, not, ये जो टर्मिनोलॉजी है उस पर बच्चा ध्यान नहीं देता। क्यों ध्यान नहीं देता? जल्दी में रहता, अरे काई की जल्दी भाई, कहाँ जाना है, फिर सेकंड पेपर भी देना है, है ना, जिसे मिलना क्लास के बाद जाके, पेपर के बाद जाके मिल लेना। चार बजेंगे ना, चार बजेंगे, निकल जाएगा, फिर मिल लेना। नहीं जल्दी है भाई साहब, हमको बहुत जल्दी है, पता नहीं काहे की जल्दी है। तो जल्दीबाजी नहीं करना है, क्वेश्चन को दो तीन बार पढ़ के आपको सॉल्व करना है। खैर एग्जाम के पहले हम इसको और डिस्कस करेंगे। तो पहली बात भाई साहब, जो एमपी है, एमपी जीके को बिल्कुल भी हल्के में मत लेना। फिर हिस्ट्री का क्या करें सर, है ना। अब देखो हिस्ट्री में क्या करना है, हिस्ट्री का क्या ही करना है, जो करना है हिस्ट्री में हो गया। लेकिन हिस्ट्री में जो नए टॉपिक जुड़े हैं, concept and ideas, concept and ideas, ये अच्छे से कर लेना। क्यों कर लेना? क्योंकि इस बार जो भी टफ क्वेश्चन आएगा वो यहीं से आएगा। यकीन मानो कम से कम पांच क्वेश्चन, कम से कम पांच क्वेश्चन कंसेप्ट एंड आइडियाज से वो लोग आपको देगा, क्योंकि नया टॉपिक है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, सरकार थोड़ा सा तुमको ये सब चीज़ें पढ़ाना चाहती है, तो इसके लिए कंसेप्ट एंड आइडियाज़ वाला या संकल्पना एंड विचार वाला जो पहला सब सिलेबस का पहला ही टॉपिक है, वो पहला टॉपिक जो है, वो पहला टॉपिक तुम अच्छे से यहाँ पर आपको कर लेना। उसके एमसीक्यूज देख लेना, उसकी थ्योरीज देख लेना, उसकी एक दो क्लासेस में भी लेके आऊँगा, उसकी कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी लेके आऊँगा, टर्म, क्योंकि वहाँ पे टर्म ही आएगी, है ना। 2023 के पेपर में देखा था तो अच्छी खासी दिक्कत आपको हो गई बच्चों को। तो टर्मिनोलॉजी वाला जो टॉपिक है वो मैं लेके आऊँगा, तो कुछ उस टर्मिनोलॉजी के माध्यम से आपका रिवीजन यहाँ पर आपको हो जाएगा। तो हिस्ट्री जो है उसको थोड़ा सा आप इन टॉपिक्स और बाकी भी आपको देखना है, बट ये स्पेशली इस टॉपिक के ऊपर आप थोड़ा सा जो फोकस है, थोड़ा सा फोकस यहाँ पर आपको रखने का है, ठीक है। तो ये एक बार बहुत अच्छे से आप दो एक दो बार आपको इसको रिवाइज आपको कर लेना। तो एमपीजी के तो कंटिन्यू चलेगा, बाद में हिस्ट्री ज्योग्राफी वगैरह तमाम टॉपिक आपको चलते रहे। अच्छा, बाकी जो भी टॉपिक है जैसे साइंस हो गया, यूनिट नंबर टेन हो गई, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, इनके अंदर जो न्यू टॉपिक दिए हुए हैं, जैसे ज्योग्राफी के अंदर आपको अल नीनो ला नीनो आपको दिया है, फिर इकोनॉमी के अंदर आपको द गुड गवर्नेंस, वो मतलब आपको current state of Madhya Pradesh in the Indian economy, या सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, या गुड गवर्नेंस, या साइंस में देखोगे तो माल न्यूट्रिशन वगैरह दिया है, S D G India index, S D G index वो दिया है। तो जितने भी नए टॉपिक हैं उन नए टॉपिक को पहली फुर्सत में अच्छे से प्रिपेयर कर लो। तो पहला काम नए टॉपिक को फिर से रिवाइज अच्छे से आपको कर लेंगे, उनके बारे में और कुछ डेटा गैदरिंग करनी है, फैक्ट गैदरिंग करनी है तो वो भी कर लेंगे। तो जो नए टॉपिक हैं, जो ट्रेडिशनल टॉपिक से छोड़ के जो नए टॉपिक ऐड हुए हैं, इनको पहले बहुत अच्छे से प्रिपेयर अभी कर लो और इसको हर दस दस दिन के अंदर, क्योंकि अगले दसवें दिन पे तो एग्जाम ही है, तो हर दस दस दिन में इनको प्रॉपर रिवाइज भी, टॉपिक के साथ इनको भी रिवाइज करते रहो। तो ये जो नए टॉपिक हैं, तो न्यू टॉपिक के ऊपर आपका जो कंसंट्रेशन है, आपका जो फोकस है, वो फोकस आपको होना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम पेपर मुझे लग रहा है इस बार नए टॉपिक से ही बनेगा। इसके आसपास के ट्रेडिशनल वाले क्वेश्चन भी आएंगे, हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से, इकोनॉमी से, पॉलिटी, लेकिन नए टॉपिक का जो बोलबाला है इस बार आपको ज़्यादा रहेगा। और जब भी सिलेबस चेंज होता है, पेपर का लेवल थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो संभवतः पेपर का लेवल भी थोड़ा आपको ज़्यादा रहेगा। लेकिन तुम लोग तो हमसे पढ़े हुए हो, है ना, तो पीडब्ल्यू बोलता ही यहाँ पर आपको है कि पढ़ो कहीं से, सिलेक्शन होगा यहीं से, तो यहीं से तुम्हारा सिलेक्शन होगा, यहीं से तुम्हारा प्री निकलेगा। लेकिन जो चीज़ें मैंने इस वीडियो में बताई हैं उनको याद रखिएगा। एमपीजी के कंटिन्यू चलेगा और उसके अलावा नए टॉपिक पे आप फोकस करेंगे। पहले एमपीजी के पढ़ते रहो, है ना, एमपीजी के भी नए टॉपिक पढ़ते रहो, लेकिन बाकी सब्जेक्ट में बच्चा क्या करता है, एमपी पढ़ लिया सर, मैं हिस्ट्री नहीं पढ़ा, मैं ज्योग्राफी नहीं पढ़ा, मैं पॉलिटी नहीं पढ़ा, मैं इकोनॉमी पढ़ा क्या भाई, फिर बोले एमपी पढ़ लिया। अरे एमपी पढ़ने से एग्जाम नहीं निकलता, पहले निकलता था। एमपी पढ़ भी लेगा तो चालीस क्वेश्चन पूरे के पूरे सही कर लेगा, बाकी साठ का क्या करेगा? तुक्के लगा लेंगे सर, तो तुक्के लगा के पहले क्या होता था, सत्तर बहत्तर कट ऑफ जाता था, तो तुक्के लगा के बाकी साठ में से तीस बत्तीस ले आता था, प्री निकल जाता। अब ऐसा नहीं होता, अस्सी प्लस कट ऑफ जाता है तो दसों के दसों यूनिट, दसों के दसों यूनिट में सभी क्वेश्चन आपके अटेम्प्ट आपको हो, और ये कॉन्फिडेंट हो कि हाँ मैं नाइन्टी प्लस जा रहा हूँ, तब जाके आपके सत्तर पचहत्तर आते हैं। यहाँ तो आपको यहाँ पूरे सौ मेरे सही हो रहे हैं, तब जाके आपके नाइन्टी, क्योंकि गलतियां आप लोग करते हैं, पीएससी गलतियां करता है, आप करते हो, आप सिली मिस्टेक्स एग्जाम में करते हो, तो चार पांच क्वेश्चन तो आपको गलत होने से हो, होते ही होते हैं, हर सबके होते हैं। तो चार पांच क्वेश्चन तो बड़े से बड़े टॉपर के भी गलत होते हैं। थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे वो चार पांच क्वेश्चन शायद एक दो क्वेश्चन में कन्वर्ट हो जाएंगे, लेकिन एक बात, आता हुआ क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। ये चीज़ आपको याद रखनी है। पूरा सिलेबस हम कंप्लीट करेंगे, पूरे सिलेबस को रिवाइज करेंगे, एमपी को कंटिन्यू करेंगे, रील और शॉर्ट जो है वो कतई नहीं देखेंगे, कम से कम आठ से दस घंटे प्रिपरेशन करेंगे, पैंतालीस मिनट और नाइन्टी मिनट का जो रूल है उस रूल को फॉलो करेंगे, पैंतालीस पैंतालीस से नाइन्टी मिनट, नाइन्टी से हो सका तो हम लोग टू सेवेंटी तक भी जाने की कोशिश करेंगे, एक सौ पैंतीस तक तो जाने की कोशिश ही करेंगे। लंबी लंबी सिटिंग लेंगे और लंबी लंबी सिटिंग में मोबाइल को दूर रखेंगे, किसी को याद नहीं करेंगे, प्रॉपर तरीके से आपको पढ़ाई करेंगे, चीज को बार बार रिवाइज करेंगे, एक दो बार एक दो पेज पढ़ने के बाद उसको बार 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 रिकॉल करने की कोशिश करेंगे कि दो घंटे पढ़ने के बाद, एक घंटे पढ़ने के बाद कितनी चीजें मेरे दिमाग में है, कितनी चीजें फैक्ट याद हैं, कितने इंपॉर्टेंट चीजें याद हैं, उनको अलग से लिखेंगे। जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स मिलेंगे उन इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को आप लगातार लिखते रहेंगे ताकि वो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स आपको बार बार दिखे, बार बार वहां के जो क्वेश्चन है उन क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सको। और उसके साथ पीवाईक्यूज जो है पीवाईक्यूज लगाएंगे, पिछले दस साल के एमपी की दूसरी एग्जाम के पीवाईक्यूज भी आपको लगाएंगे, जहां पर जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उतने क्वेश्चन को रिवाइज करेंगे। ये बात याद रखेंगे। Thank you very much.